हलो एवरीवन, वेलकम तो दिस अमेजिंग प्लेटफर्म फवर्ट चैनल पने शेफ़ अकॉम्टेटिव इग्जामिनेशन से डायम प्यूश तो जैसा कि आपको पता है अभी हमारी कौन से सीरीज चल रही है 1300 प्लस कॉमन एरर्स की क्लास चल रही है जिसमें कि आज ही आपका day number 25 होने वाला है अभी तक हम day number 24 तक successfully complete कर चुके है तो अगर आपने day number 24 तक की क्लास नहीं देखी है वो जाके देख लेना क्योंकि मैं आपको जो भी कोर्स करा रहा हूँ जो भी आपके questions है errors के वो इस तरीके से arrange है कि मैं आपको एक एक करके सारी की सारी चीज़ों पर view देता जाओं जितने भी आपके previous year questions नहीं हैं उनके form में ठीक है ना तो हम क्या कर रहे होंगे इन questions के form में सारे के सारे previous year questions को discuss करेंगे ही करेंगे उसके साथ की साथ आपकी जो भी पूरी की पूरी English grammar का section है ना वो हम पूरा इसके तरू cover कर लेंगे ठीक है ना इससे आपको कोई भी दिक्कत नहीं रहेगी और हमारी practice भी हो जाएगी काफी सारी तो इसके तरू हम क्या करेंगे दो तीन बार English grammar को discuss कर लेंगे और इसमें जो भी मैं आपको discussion करा रहा हूं वो अगर आप रेगुलरी देख रहे हो तो आपको पता ही हम अपना discussion जो है यहां करना होगा अपने logic पर कृणि क्या होती है logic से बोली जाती है तीज कि अगर आपने इंटरो नहीं देता हूं डेली डेली यहाँ यह पना अब तो आधे लोगों को हैं पर रटिबे होगा इंट्रो यह सारे कोशन किस्ते हैं भी एसस ती के जितने भी एग्जैमिनेशन वह आपके 2020 तक का जो भी एग्जैमिनेशन होगी आप का मतलब जिसमें भी common error से question आ रहे होते हैं या फिर जहां पर आपकी English grammar से related errors आएंगे ठीक है ना तो उन में आपके उन प्रेपर्स में उन आपके जो competitive exams हैं उनके लिए यह सीरीज बहुत ज्यादा helpful रहेगी ठीक है ना चलो भई इसके अलाव आपका vocab course चली रहा है और भी कई सारे courses हैं जैसे आप जाके देख सकते हो ठीक है अपना आज का डे नमर 25 इसको फटा फटा सब शुरू कर लेते हैं आपके सामने आज का question 358 के form में तो देखो भई अपने पास क्या है I am yours affectionate son तो देखो अब I am yours affectionate son का क्या मतलब हुआ सबसे पहले अगर मैं बात करता हूं I क्या हो जाएग यैसका कोई मतलब नी होता फिर अपने पास में दो निकल के आते हैं यह तो यह अपने आपर yours हो सकता है यह फिर अपने आपर yours होगा तो देखो yours क्या होता है न होता है और जो योर होता है यह होता है आपका possessive adjective ठीक है यह होता है possessive adjective अच्छा अगर आपको थोड़ा सा भी यहाँ पर doubt है तो मैं आपको बता ही देता हूँ एक बार कि योर्स का हम जब भी use करते हैं तो let's say मैं आपको एक example देता हूँ यहाँ पर मैं एक example लिख रहा हूँ कि this pen is योर्स तो यहाँ पर मैंने योर्स लिख लिया अब देखो यह योर्स ने क्या किया इस pen के उपर possession दिखाया की नहीं दिखाया यह जो pen है मैंने क्या बटाया यह pen तुहरा है तो यह y doivent六 दिखा दिया pen के उपर नेकिन इस योउड के बाद में कोई मावन यां प्रनॉण दूस To You रहे हो है अपना प्रनॉण के बाद में दो प्रनॉण एक साथ योज़ नहीं हुआ प्र सकते यह फिर दो नॉण और प्र नॉण ःक तो मैंने यहाँ पर your के पास में एक noun डाल दिया है ना यह जो आपका noun जो pen है यह आपका noun है इसी pen के उपर मुझे possession दिखाना है तो यह क्या हुआ noun के पहले लगके इसने इसके उपर position दिखा दिया तो यह क्या बन जाएगा अपना possessive objective बन जाएगा क्योंकि इसके पास में ए affectionate क्या होगा मैं आपका प्यारा बेटा हूँ affectionate क्या होता है इसका adjective बनेगा ठीक है ना son को qualify करेगा तो क्या हो जाएगा यहाँ पर adjective यूज होगा यहाँ पर क्या हो जाएगा I am your affectionate son हो जाएगा यह और क्या करेगा है सन को qualify कर देगा और यह possessive adjective की तरह use हो रहा होगा ठीक है ना चलो भाई clear होगे समझ में आगे error किसी में होगी second वाले option में error होगी अब मैं यह आपको सिधा सिधा भी बता सकता था लेकिन कुछ बच्चे होते हैं जिन में उनको काफी सारा doubt रहता कि पहले यह देख लेते हैं अपना she she and she क्या हो जाएगा subject हो जाएगा new क्या हो जाएगा यह अपना main verb हो जाएगा बेंगोली क्या हो जाएगा corrupt object ठीक है sy new बेंगॉली अब यह जो well हैण यह well क्या कर रहे है इस new के बारे है क्वालिफाई कर रहा है तो जो भी आपकी वर्ब को क्वालिफाई करता है वो क्या होता है एडवर्ब होता है कि नहीं होता है बोलो हाँ तो यह हो जाएगा अपना एडवर्ब क्लियर होगी बात अब मैं आता हूं इस पर बिसाइड क्या होगा बात को समझना शी नियू बें होता है कि कभी भी अगर मैं beside बोलता हूँ तो इस beside का मतलब होता है next to क्या मतलब होता है इसका अगर मैं English में बोलना चाहूं तो next to होता है यानी कि किसी के बाद में बैठना है let's say मैं आपको एक example देता हूं इसका I set down I set down next to my friend next to my friend यानी कि मैं क्या किया अपने friend के बगल में जाके बैठ गया next to होता है उसके बाद में जाके बैठ गया ठीक कि किसी के side में बैठना किसी का हम अगर row के बारे में बात करते हैं तो वहाँ पर हम beside का use कर रहे होते हैं तो आपका यहाँ पर कोई ओर बताया जा रहा है नहीं यह अपना order तो नहीं बताया जा रहा यह टीक है ना तो beside का आपको मतलब समझें है beside का मतलब होता है next to या dafür कि उसके साथ में बैठ जाना या फिर उसके बाद में बैठ जाना clear है अब आपका होता है besides अब इस besides का मतलब क्या होता है देखें जरा अब यह जो besides होता है न इसका मतलब होता है in addition to इस besides का मतलब होता है in addition to clear है क्या होता है in addition to यहाँ पर आपका O आजाएगा यानि कि उसके अलावा भी है ना अब यहाँ पर हमारी किसकी sense आ रहे है हिंदी के अलावा उसको बंगॉली भी आती है तो यहाँ पर हम किसका यूज करेंगे बिसाइट को यूज करेंगे क्लियर है बात समझ में आई कि नहीं बोलो हाँ क्लियर हुआ इरर किसमें फर्स्ट वाले उप्चिन में अपनी एरर हो जाएगी ठीक है ना चालो अगले कोश्चन पर आता हूं अपने पास क्या है को अब देखो यहां पर यहां पर यह इस इफ का यूज आपको कम से कम तीन कुमार राज उसने बोला हुआ था कि सर आप मिद्नाइट के बाद ही क्यों क्लास बनाते हैं कि आप लोगों के लिए काफी सारा कॉंटेंट प्रिपेर करना होता है वह उसमें चला जाता है जैसे अभी आपका जून का एंड आपने देखा भी होगा है टेलिग्राम पे पो लेंगे जो भी आपका पॉल में जादा आएगा वह मैं आपको वीडियो प्रवाइड कर दूंगा पहले लेकिन मुझे कराना तू सारे है जैन्वरी से लेकर के आपका जो भी चलेगा ठीक है क्योंकि चले सल एक्जाम तक आने से पहले पहले आपको वह सारा मुझे करा दे सकेंगे वह सारे कि सारे कोश्चन कराने होंगे तो वही सारी चीज़े देखनी होती है इसके अलावा आपकी CRASH COalgरा चल रहा है तो उसमें भी आपके Most Expected Questions कराने पड़ते हैं तो उसमें भी आपके लिए most relevant relevant content हो सकता है most relevant questions हो सकते हैं वो सारे आपके लिए बाइड किये जाते हैं तो इन सब चीजों में टाइम चला जाता है बट कोशिश करता हूं कि जितना भी आप लोगों को दे सकता हूं relevant content वो देता हूं and actually मैं हुआ गया है ना कि मैं समझता हूं कि आप लोगों को ना कहीं ना कहीं relevancy की बहुत जादा कमी है कहीं आप कोई भी online platform उठा लो न तब कहीं न कहीं वो लोग इदर उदर भटकी जा रहे हैं पता नहीं आजकल थोड़ा सा system इदर उदर हो रखका है तो मैंने भी बहुत सारी problems face की हैं और उस time पे मेरे पास में नहीं था कोई जो मुझे बता सके कि हां भी यह relevant है वह relevant है तो बहुत जादा hard work लगा उन सारी चीजों में बहुत जादा time लगा है ना वो सब ढूनने में यह है वो है तो बस यहीं कोशिच कर रहा हूं कि अपना experience यो भी रहा है तो उसके accordingly आपको relevant content prepare कर सकूं prepare करके दे सकूं है ना तो बस यहीं है कि आप effort को देख पा रहे हैं कि हम क्या effort कर रहे हैं आपके लिए और क्या-क्या चीजें लेकर आप आ रहे हैं जब आपका एक कमेंट आता है ना इतना motivation मिल जाता है इतना positive energy charge up हो जाती है ना कि मैं आपको बता नहीं सकता हो मैंने आपको पता है कुछ time पहले तक अब कुछ time पहले मेरी तबिया तबी ठीक हो पाई है कुछ दिनों से काफी जादा बीमार था मैं वन मन्त तक मैं थोड़ा मेरी तबिया काफी डाउन रही है लेकिन आप लोग के लिए मैंने classes अगर मैं आपसे बोलो का ना तो आपको लगेगा कि इस अदर पता नहीं ऐसा हुआ होगा नहीं आते हैं फटा-फट से थोड़ा सा यह क्या हुआ अभी मुझे सड़न याद आया तो थोड़ा भावराओं में बह गया है खैर कॉशन पर आते हैं बस अगर आपको अच्छा लगता है चीजों को तो सेशन को शेयर कर दिया करो और भी बच्छों के पास पहुंच चीज़े क्या है आप ही लोगों तो खैर इसको अठाता हूं देखते हैं अपना यह वाला कोशन क्या है यहाँ पर मैं क्या बोल रहा था आपसे थोड़ा सा भावनव में इधर उधर बह जाता हूं ढurned that देखो यानि कि वह ऐसे चलता है ना जैसे कि यह पूरी की पूरी धरती उसी को बिलॉउण करते हो अब मैंने आपको क्या बताया है आपका जब हम एजिफ का यूज करते है ना तो हम ऐसी कंडिशन बता रहे होते हैं जो की हुआ तो नहीं है, ऐसा हुआ तो नहीं है, लेकिन मैं उसका comparison उस तरीके से करना चाहता हूँ, तो उसमें हम जब भी as if के साथ use करते हैं, तो हम किसका use करते हैं, simple past tense का use कर रहे होते हैं, ठीक है न, तो यहाँ पर अपना क्या है, the earth belonged to him, बिल्कुल correct है, यह अपना simple past में दे रखा है, यह आपकी veto हो जाएगी, belonged है न, तो यहाँ पर तो कोई दिक्कत नहीं आ रही है, यह आपका earth क्या हो जाएगा, यह subject 1 हो जाएगा, subject 2 हो जाएगा, क्योंकि he, he जो है आपका यहाँ पर subject number 1 है, और यह आपकी verb हो जाएगी, इसकी he की, ठीक है न, यह आपकी main verb बन जाएगी, फिर इसके बाद में जो as if है, as if आपका ऐसा conjunction use हो रहा है, इसके बाद में earth the earth क्या हो जाएगा, subject number 2, belong'd हो जाएगा, इसका verb number 2, और फिर 2 क्या बन जाएगा, यह proposition हो जाएगा, और यह him क्या हो जाएगा, proposition का object बन जाएगा, ठीक है न, और मैंने आपको बताया है, अगर इसके पहले, अगर मैं किसी के बारे में बोल रहा हूँ न, यह अपना present में काम कर रहा है, ठीक है, लेकिन मैंने इसको number 361 देखने हैं फटाफट से, question number 361 में क्या दे रखा है, he walked 10 miles by foot, ठीक है न, तो उसने क्या गिया है, 10 miles तक वो foot पे गया है, अब देखो, कभी भी हम by proposition का जब use करते हैं तो उसमें अपना जो next आ रहा होता है, by proposition का जो object बनता है न, वो एक agent होता है, ठीक है न, वो क्या होत काम कर रहा होता है, तो मुझे एक बात बताओ, आपके food यहाँ पर कुछ काम, आपके food या agent है किसी चीज को काम करने के लिए particular, तो agent तो नहीं है, तो और दूसरी बात, कि कभी भी आप अगर on food का use करते होना, तो यह जो on food होता है, यह अपने आप में एक idiom होता है, ठीक है तो इसका मतलब होता है, रनिंग यह walking करना, अपने feeds का use करके, ठीक है, फीट का use करके, तो देखो, यहाँ पर क्या हो जाएगा, subject बन जाएगा, यहाँ पर अपना main verb बन जाएगा, और फिर 10 miles क्या हो जाएगा, यह अपना object हो जाएगा, miles यहाँ पर यह अपना क्या बनेग हो जाएगा, भूलो फटा फट से order बता रहा है क्या है, यह नहीं बता रहा है, तो यह अपना क्या हो जाएगा, cardinal objective हो जाएगा, clear है न, क्या बन जाएगा, cardinal adjective, clear है, अब इसके बाद में देखो, मैं आपर क्या करूँगा, अब by food का use करूँगा, क्या नहीं, मैं आपर on food का use करूंगा अब ये on क्या बन जाएगा फिर on अपनी proposition बन जाएगी फिर food क्या बन जाएगा इस proposition का object बन जाएगा clear है बास समझ में आगी न चालो अगले question पर आते हैं error पता चल गई होगी third वाले option में जो है error आएगी ठीक है अगले question पर आता हूं question number 362 देखते हैं he is good in mathematics but his friend isn't यानि कि वो mathematics में अच्छा है बट उसका friend इतना अच्छा नहीं है एक बार दूजरा गलर ले लेता हूं एक बार में देखो अब ये क्या बात हो रही है he, he क्या हो जाएगा subject हो जाएगा यहाँ पर is क्या हो जाएगा verb हो जाएगी ठीक है अपना good क्या हो जाएगा अब जरा मुझे बताओ वो किस में अच्छा है mathematics में अच्छा है अब देखो यहाँ पर मैं आपको एक बात बताता हूं कभी भी हम किसी चीज में किसी भी adjective का इस तरीके से use करें जब हमें किसी के बारे में बताना हो कि somebody somebody does something well ठीक है ना जब हमें इसके बारे में बताना अपना sense हो रहा हो कि कोई इसी चाम को बहुत अच्छे से कर लेता है तो हम पदा है कौन सी proposition यूज करते हैं यह आपका good क्या है good adjective है लेकिन यह good किसको qualify कर रहा है mathematics को qualify कर रहा है कहीं न कहीं ठीक है न तो इससे पहले जो proposition यूज हो रही होती है इसको बड़े ध्यान से समझना यह पूरा है कहीं न कहीं पूरा एक ही ठीक है न गुड अब देखो यहाँ पर हम कभी भी क चीज के बारे में बता रहे होते हैं कि कोई किसी चीज में बहुत अच्छा है तो वहाँ पर हम इनका यूज नहीं करते कौन से प्रपोजिशन का करते हैं एड का प्रपोजिशन का यूज करते हैं clear है पहले मैं आपको यहाँ पर एक example देता हूं जिससे आपको थोड़ी सी मैं फ्रेंच में अच्छा हूं यानि कि यह जो फ्रेंच है ना यह आपका नाउन है इस नाउन को क्वालिफाई कर रहा है यह गुड लेकिन इसके जस्ट बाद नहीं है यह एक प्रपोजिशन यहाँ पर लगी हुई है इसका मतलब यह जो नाउन है यह प्रपोजिशन का अबजेक्ट बन गया यह तो प्यो बन गया लेकिन यह जो गुड है यह पूरे के पूरे इसको क्वालिफाई कर रहा है कहीं ना गई ठीक है ना तो आप इसमें बिल्कुल भी कन्फ्यूस मत होना इस तरीके जब भी सेंटेंस होते हैं इनका जो मेंन मोटो होता है यह आपक अपना at mathematics but his friend isn't मतलब की वो तो बहुत अच्छा है mathematics में लेकिन उसका friend इतना अच्छा नहीं है clear है तो फिलहाल अपनी error किसमें हो जाएगी second वाले में इतनी इसी बात आपको ध्यान रहेगी ना कि जब भी कोई भी कोई काम बहुत अच्छा करता है और हमें उसके बारे में अगले question पर आता हूँ ठीक है ना जहाँ पर थोड़े important points होते है ना उनको आप थोड़ा note down कर लिया करो ठीक है चलो अब देखो 363 में अपने पास क्या है by noon the fog cleared completely अब ये sentence बड़ा ही बहुत अच्छा sentence है अब इसको मैं थोड़ा सा अच्छे से explain करता हूँ बड़े धांसे ना बिन चीज़ों को ठीक है तो देखो अब अपने पास यहाँ पर given क्या है by noon ठीक है ना अब अगर मैं आपसे बोलता हूँ by noon यानि कि मैंने यहाँ पर आपसे point of time बोल दिया या फिर एक period of time के पहले की बात बोल दी कि by noon यानि कि noon तक अब अगर मैं आपसे यहाँ पर ए आप पर let's say मैं यहाँ पर हूँ इस point of time पर मैं बैठा हूँ ठीक है इससे बहुत पहले आपका noon आया हुआ था यानि कि यह जो noon है ना अब बात को समझना थोड़ा ध्यान से यह हो सकता है कि आपको इस टैप की questions में कावी सारे rules रट्टे बठा दिये गए हो लेकिन मुझे आपकी understanding को थोड़ा develop करना है क्योंकि आप जब तक English में understanding को develop नहीं करोगे आपके rules रट्टे बठाने से ज़्दा चीज़े नहीं पाएंगी let's say आपका paper qualify हो जाता है जैसे तक से करके English में हो जाता है ठीक है लेकिन फिर बात में क्या करोगे आपको अगर English की ज़्यादा अ चुका है यानि कि आपका इससे पहले noon से भी काफी पहले कहींग यहाँ पर fog आपका start होना चाल जो fog है वो आपका spread होना start हो गया होगा ठीक है लेकिन noon आते आते क्या है noon से थोड़ा ही पहले यहाँ पर आपका fog जो है completely clear हो गया है मतलब कि आपका fog जो आपका fog हट रहा था clear होना चल रहा उसका जो वो पूरा complete हो चुका है noon से पहले तक यानि कि यह वाला जो point of time है यह आपका past का है फिर और past से पहले है और अगर यह काम यहाँ पर इसके past से भी पहले शुरू हुआ है और वो past से पहले ही खतम हो चुका है पूरा perfectly तो वो tense अपना किसमें होना ची past perfect में होना चीए की नहीं होना चीए बोलो जराबास मज में आ रही है क्या मेरी देखो भई और थोड़ी सी समझानी कि मैं कोशिश करता हूँ यह मेरा क्या है present का time है present से काफी time पहले जो आपका noon का time है यह अपना simple past वाला time होता है ठीक है ना अब इस simple past से पहले कोई काम आ point of time है ना यहां पर आते आते पूरा complete भी हो गया यानि आपका पूरा अगर complete हो चुका है पहले ही तो वो किसमें हो जाएगा past perfect में हो जाएगा लेकिन अगर यह काम आपका already चलता रहता यहां पर noon में भी चलता रहता तो यह tense अपना किसमें जाता past perfect continuous में जाता क्योंकि मैं जिस past वाले point of time की बात कर रहा हूं उस time पर वो काम अपना continuous था ठीक है ना तो यहां पर लेकिन अपना काम complete हो चुका है तो हम किसका use करेंगे past perfect का use करेंगे यानि कि sentence अपना क्या होना चीए by noon the fog cleared होना चीए कि the fog head cleared हो जाएगा ठीक है ना हमें यहां पर क्या use करना है past perfect का use करना है clear है बात समझ में आपा रही है तो हो जाएगा था fog head cleared completely यानि fog जो है पूरा का पूरा आपका complete हो चुका था यानि कि जो clear हो चुका था ठीक है यहां पर फिर आपका यह fog क्या हो जाएगा subject हो जाएगा clear क्या हो जाएगा main verb हो जाएगी completely क्या हो जाएगा यह आपका adverb हो जाएगा वह आपको qualify कर रहा है किसको clear को qualify कर रहा है clear कैसा हुआ completely हो गया तो यह adverb बन जाएगा वह आपको qualify कर दिया ठीक है clear है बात मेरी by क्या हो जाएगा by आपका proposition होगा अब proposition आया है तो proposition को अपना object चीए तो noon क्या हो जाएगा प्रपोजिशन का प्रपोजिशनल अब्जेक्ट मन जाएगा clear है बात समझ में आगी error किसमें होगी अपनी second वाले option में error हो जाएगी clear है ना सबको समझ में आगी अच्छे से तो rules रटे देखो आपके कहीं जादा ज़्य काम करेंगे नहीं जब तक आपनी understanding लगाओगी नहीं न तब तक अपना जो है बिश्कुल अच्छे काम चल नहीं पाएगा खेर अगले question पर आता हूँ यहां से मैं हटा रहा हूँ यह सारी चीज़ें अगले question पर आते है question number 364 देखो अहमद has been watching the Oscar nominated film three times अब देखो यहां पर यही बात है अब जड़ा बड़े ध्यान से समझना यह आपका जो tense है अब यह आपका आहमद है ठीक है आहमद आपका बैठा हुआ है अब क्या बात हो रही है उसने Oscar में जो nominate होई है ना movies उनको उसने three times देख लिया अब यहां पर अगर मैं time की बात कर रहा हूँ ना अगर उसने तीन बार देख लिया है मतलब तीनों की तीनों बार वो complete कर चुगा होगा देखना यानि यह वाला जो point of time है यहां पर आते आते यह गर मैं present है यह मेरा present है ठीक है ना और present से थोड़ा पहले अगर उसने movie देखना शुरू किया है तो यह अपना किस में होना चाहिए present perfect वाला time होता है ठीक है ना यह अपना present perfect का time हो गया अब अगर इस time period में उसने देखना शुरू किया और यह वाला time आते आते हैं हाँ पर movies देखना इसने पूरा complete भी कर दिया है तो क्या यह continuous में होगा क्या नहीं होगा अब मुझे पता कैसे चला movies उसने देखना complete कर लिया है यह हमें इस word की वज़े से पता चला कि उसने कितनी बार देखी है तीन बार देखी है अगर मैंने पूरा time बता दिया आपको कि उसने तीन बार movie देखी है इसका मतलब तीनों बार वो complete कर चुका है कि नहीं कर चुका है बोलो हाँ यहां पर अहमद has watched आ जाएगा ठीक है बीन भी हट जाएगा अगर आप यहां पर इसे present perfect बनाओगे न तो क्या हो जाएगा एहमद has watched क्या बन जाएगा एहमद has watched the Oscar nominated film three times ठीक है न अगर आप मैं बात कर लेता हूं पार्सिंग की तो आहमद क्या बन जाएगा इसको मैं सारा यह सारा हटा देता हूं देखो आहमद क्या बन जाएगा subject मन जाएगा फिर यहां पर अपना हैज रहेगा यह अपना particle बन जाएगा helping verb बन जाएगी ठीक है न फिर अपना ये बीन यहां से हटा दो और यहां पर क्या बन गया था वाज्ड बन गया था ठीक है न ये वाज्ड क्या हो जाएगा इसका में वाब हो जाएगी ठीक है न ये helping वाब है ये main वाब हो गई इसके बाद में ये जो औसकर नॉमिनेटेड है न ये औसकर नॉमिनेटेड पूरा का पूरा इस फिल्म को वालिफाई कर रहा है पता है आपको तो ये ओसकर नॉमिनेटेड कही न कहीं adjective का काम कर रहा है और ये film क्या हो जाएगी ये film इसका object बन जाएगी या फिर basically मैं क्या ब क्लियर है बस समझ में आगी ने सबको एरर किसमें हो जाएगी फर्स वाले ऑप्शन में एरर हो जाएगी अगले कोशन पर आ जो कोशिया नंबर 365 देखते हैं फटाफट से अब देखो यह अपना कोशिया नंबर 365 दा पोलिस हैस अरेस्टेड हिम ऑन दा चार्ज ऑफ थैप य चार्ज के साथ में ऐने हुक्रिय। यह चीज आप अप नोट लेना कि हम कभी भी प्लिस हो जाएगी इस तरीके जो बहुत होते हैं उनकी साथ क्या करते हैं क्योंकि यह जो police है ना यह अपनी plural noun को refer कर रहा होता है ठीक है मैंने बोला police आ रही है तो police आ रही है का मतलब उसमें 3-4 बंदे भी हो सकते हैं तो यहाँ पर अपना क्या हो जाएगा police have arrested him ठीक है ना क्या बन जाएगा police have arrested him on the charge of theft अगर मैं यहाँ पर आपसे parsing की बात करता हूँ तो parsing देख लो police क्या बन जाएगा अपना यहाँ पर subject बन जाएगा have क्या बन जाएगा helping verb हो जाएगी arrested हो जाएगा आपका main verb him क्या हो जाएगा object हो जाएगा on हो जाएगा proposition प्रपोजिशन आया है यानि की PO बन जाएगा clear है बास समझ में आगई क्या error किसमें है error तो छोटी सी आती है आपको समझ में आ भी गई होगी सारे बच्चों को पता होती है सारी छोटी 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 चीज़ है ठीक है ना देखो खैर अपना second वाले option में error हो जाएगी अब देखो मैं आपको एक बात और बता दूं कि जिदेने भी बच्चे है ना अगर आपको कोई भी छोटी से छोटी एरर आती है ना तो वह आप comment section में पूछ लेना चाहिए आप टेलिग्राम पे पूछ लेना कहीं भी पूछो कोई फरक नहीं पड़ता लेक ठीक है तो इतनी चोटी चोटी बातों में ना मैंने देखा कि सारे बच्चों को शर्मा गये ना डाउट नहीं पूछते सोचेंगे कि और भी डाउट पूछ लेगा या फिर मैं इतना चोटा सा डाउट कमेंट कैसे करूं तो यह सारी बातें कुछ भी फरक नहीं पड़ता ठीक है अगर सीखना है तो सीखना है चीजों को और मेरा में मोटो यहीं है कि मैं आपको सारी की सारी चीज़ें सिखा पाऊं और इतने बेसिक से इसलिए मैं सारी चीज़ें बता रहा होता हूं ठीक है ना ज्यादा आपको डाउट आते नहीं होंगे क्योंकि मैं आपको सार तो बात को समझना, वो क्या बता रहा है, कोई period है, इसके बाद में हमने between का use कर लिया, तो मैंने आपको ये बात already एक lecture में बता रखी है, कि हम कभी भी जब between का use करते हैं, कौन से proposition का, between proposition का, तो इसका मतलब ही हो जाता है, कि मैं यहाँ पर दो time period के बीच का जो भी time होगा, उस का मतलब ही होता है, यानि कि क्या आज जाएगा, यहाँ पर आपका 1991 आपका एक point of time है, दूसरा point of time 1995 है, और मैं दौनो time, जो period time, point of time है, इनको मैं end conjunction से जोड़ रहा होता हूँ, ठीक है ना, तो बात को बिलकुल ध्यान रखना, कभी भी between के साथ मैं two का use नहीं करूँगा, क clear है, तो यहाँ पर हम किसका use कर लेंगे, end का use कर लेंगे, ठीक है, अब एक तरीका तो यह हो गया, दूसरा तरीका सिरर को ठीक करने का ना, यह भी हो सकता है, आप मैं इसको अटा रहा हूँ, आपको note करना हूँ, पॉस गर के note कर लिया करो, ठीक है ना, चलो, इसका दूसर of time की बीच में बात करने वाला हूँ, लेकिन from में आपका यह explain नहीं हो पाता कि मैं इस बीच के पूरे के पूरे time period की बात करूँगा, तो यहाँ पर मैं to का use कर लेता हूँ, ठीक है ना, तो यह हो जाता है, आपका from 1991 to 1995, तो यहाँ पर हम between अटा करके from का use भी कर सकते हैं, दो तरीके से अपनी error solve हो जाएगी, ठीक है ना, clear है बात समझ में आ रही है, फिर यह period अपना यहाँ पर subject बन जाएगा, फिर यह proposition के object बन जाएगे, आगे कि यह कहाँ नहीं रहेगी, was अपना यहाँ पर helping verb या फिर main verb भी बन जाएगी, ठीक है ना, फिर यह significant क्या हो जाए linking verb बन जाती है, और जब जब linking verb बनती है, तो वहाँ पर आपका object तो नहीं होता, यह कहीना कही subject को ही qualify करता है, तो क्या बन जाता है, subject compliment हो जाता है, क्या बन जाता है, subject compliment हो जाता है, ठीक है, compliment की कौन से वाली spelling लगेगी, e वाली की आई वाली, हाँ भी, कौन से वाली हरे ना सबको चलो यह हो जाएगा कहां तक आगए हम वैरी देखो अभी बैसिकली क्या हो जाएगा आपका ऐड़ भाफ डिगरी होता है वैरी क्या हो जाएगा अदर वाफ डिगरी कहीं ने कहीं डिगरी ही तो बता रहा है कि significant है लेकिन कितना बहुत ज्यादा significant ठीक है न तो यह क्या हो गया adjective को जो qualify करता है वो क्या होता है अपना adverb होता है clear है यहां दक सारी बात है इन क्या हो जाएगा आपका proposition हो जाएगा life क्या हो जाएगा इस proposition का object बन जाएगा और यह माई क्या हो जाएगा life की उपर अपना possession दिखा रहा है possessive objective की तरह use हो जाएगा सारे के सारे words clear होगे की नहीं होगे सबको समझ में आ गया पार्सिंग clear होगी एरर भी समझ में आ गी होगी चलो भई अगले question पर आते हैं इसको मैं हटा देता हूँ जरा चलो अगले question पर आते है देखो यह रहा आपके सामने अगला question बताओ फटाफट से आप लोग इसमें क्या error आनी चीए हाँ भई तो both me and my sister went to a boarding school यहाँ पर यह देखे कई सारे बच्चों को error पता चली गई होगी अब देखो यहाँ पर बात क्या हो रही है ना कि went to a boarding school यानी कि यह अपनी यहाँ पर क्या हो गई है आपकी main verb हो गई ठीक है ना इसके बाद में अपना to a boarding school हो गया ठीक है अब बात को जरा यहाँ पर समझने की कोशिश करना कि यह जो my sister है ना यह जो my sister है और यह जो me है यह कहीं ना कहीं अपने क्या होने ही subject होने ही क्योंकि यह जो end होता है ना मैंने आपको बताया हुआ है कभी भी हम end जो आपका conjunction होता उसका use कहां करते हैं जब आपके दौनों तरफ हमें balance करना जो चीज आपकी side होगी वही चीज आपकी side होगी अब आप बोल सकते हो कि यहाँ पर अगर सरी मी आपका objective case में है तो इसको भी आप objective case में ही रहने देते तो लेकिन यहाँ पर आपकी main verb इसका मतलब इसके पहले इसका क्या आना चीए subject आना चीए है ना तो यह my sister क्या बन ज case यानि कि subjective case यूज करेंगे आई ठीक है ना तो यह क्या हो जाएगा बोथ I and my sister went to a boarding school यानि कि मैं और मेरी बैन दोनों ही क्या करते हैं बाइस बोर्डिंग स्कूल जाते हैं clear है बास समझ में आ रही है next question पर आज हूँ जाते थे ठीक है वेंट है ना यानि कि आपकी past वाली हम इनको क्या बोलते हैं complimentary subject यानि कि यह आपस में क्या हो रहे होते हैं या एक दूसरे के पूरक होते हैं या फिर हम आपसे बोल दो यह एक दूसरे के कहीं ना करें एक दूसरे को एक साथ मिलके एक नया sense provide कर देते हैं ठीक है इसमें आपके कौन-कौन से आ जाते हैं let's अग गर मैं example देना चाहूं तो आपका एक bread and butter हो गया ठीक है सबने सुना ही होगा bread and butter क्या होता हम इसे एक ही subject मान के चल रहे होते हैं जब हम रेट के उपर butter डाल देते हैं तो वह मिलके एक हो जाता है कोई दिक्कत नहीं है तो इन सब के बाद में हम क्या करते हैं singular आपकी जो व लगा देता हूं लगा देता हूं बिलके एक बन जाते हैं तो उसको हम बोलते हैं और संब यह भी आपका फिर साथ में singular वर रहा होता है लेकिन यहीं मैं क्या करता हूं और संडा कार्ट लिग देता हूं तो दो अलग अलग हो जाएंगे अब देखो यहां पर बात क्या हो मतलब यहां पर क्या हो जाएगा वेट होगा क्योंकि आपका जो होते हैं उसमें सिंगलर वर्ब हम कैसे बनाते हैं ऐसे यह लगा तो यह क्या हो जाएगा टाइम एंड टाइड वेट्स फॉर नॉमेंट ठीक है ना क्लियर हुआ बास समझ में आगी बेसिकली आपका यह हम एडियम भी एडियम क्या बेसिकली एज़ा हम किसी चीज को पर्टिकुलर्ली रि करना पड़ेगा ठीक है चलो नेक्स्ट पर आता हूं अपनी आपर इरर किसमें होगी सेकंड वाले सेक्षन में कोशन सेकंड वाले उप्शन में जो है अपनी एरर निकल के आ जाएगी ठीक है ना चलो अगले कोशन पर आता हूं चलो बई यह आपका कोशन नंबर 369 लेसे कब Kingdom करते हैं हम नंट करना हो कंपैरेंस को तो हम कौन सी प्रपोजिशिशन का यूज करते हैं तो और आपको अज-जामपल दो गाब को पता ही है हम यहाँ पर कोई भी चीज का रट्टा डालके नहीं छोड़ेंगे समझते हैं थोड़ा सा देखो तू का मतलब जैसे अगर मैं आपसे क्या देदू अब मैं तो टू वन यानि कि जो रेशियो है ना राइस और पर्ल्स का वो कितना है अगर मैं कंपेर करता हूं तो टू वन ह इन दौनों का कंपेरजन हो रहा है ना रेशियो किस किस का राइस का और पर्ल्स का तो हमने बीच में किस का यूज कर लिया प्रेपोजिशन टू का यूज कर लिया ऐसे अगर मैं आपको एक और एक्जामपल बोलना चाहूं तो सुन लोगे या देखो शी इस जूनियर यानि कि मैंने उसका अपने साथ में कंपेरजन ही तो किया है तो मैंने किस का यूज कर लिया तो देखो यहां पर बेसिकली अपने कोशन में क्या हो रहा है कि क्रिस्टीना के जो फ्रेंड है ना उन्होंने उसकी रमडी को प्रफर किया किसके कंपेरजन में डॉक्टर की कं तो यहांपर कौनसी proposition यूज हो जाएगी ौवर की प्लेस पर हम प्रेसिशन का यूज़ करेंगे ठीक है कौनसी proposition का यूज़ करेंगे क्लियर हुई क्या ये बास बसमचमें आती है जब को ठीक आना अब देखो जड़ा हम इसको समझ लेते हैं कैसे क्या parsing हो रही है यहांपर क्या कर देना अपने को टू कर देना अप देखो Christina's friends हो जाएगा तो यहांपर friends क्या बनेगा यह आपका subject बनेगा और यह जो Christina's यह basically possessive बनेगा है थी कहा हो जाएगा एस अप अब possessive objective यूज और बनेगा ठीक है, Christina's तो यह आपका possessive objective बन जाएगा, क्या बन जाएगा, possessive objective, clear है, तो इसके बाद में अब आपका ये to क्या है, proposition है, फिर इसके बाद में doctors, अब देखो, ये जो आपका doctors है, अब आप बोलोगे कि सर ये doctors है, doctors तो अपना इसका object होगा नी, आपने तो बोला है proposition के बाद हमेशे object आ होता है, तो देखो बेटा, हमें कभी भी क्या करना होता है, किसी भी sentence को हमें सबसे ज़्यादा चोटा से चोटा बनाना होता है, ठीक है न, हम उसको क्या करते हैं, अपने length में चोटा रख रहे होते हैं, तो अगर आप इस sentence के logic की बात करोगे, तो basically क्या है न, preferred हमने किसको क किया है, उसकी remedies को किया है, मैंने यहाँ पर पहले ही clear कर दिया, हम उसकी remedies के बारें बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर भी आपका क्या होगा, doctors, remedies यहाँ पर understood है, ठीक है न, तो इस बात को लेकर कभी भी confusion में मत रहना, ठीक है, तो आपको कभी भी ऐसा question दिखता है, तो उसका म बात बोलनी है, ठीक है, ऐसे बोलता हूँ, मैं थोड़ा से समझ नहीं कोशिच करना, ठीक है, बस समझा रहाँ, 10 ग्राम आपकी बात बोलनी है, और आप अपने words को लेके आजाओ, 1 kg का, ठीक है, तो हमें ऐसा नहीं करना होता, अगर आपको 10 ग्राम बात बोलनी है, तो पर हम क्या करेंगे doctors remedies यानि कि जो यह जो आपका डू proposition है इसका object क्या बनेगा remedies इसका object बनेगा जिसमें यह doctors क्या है remedies की उपर अगेन यह अपना possession दिखा रहा है ठीक है न यह है तो noun लेकिन यह possessive हो गया तो हम यह basically इसका काम क्या हो जाएगा एक adjective की तरह यह काम करने लग रह हो आई होब कि आपको सारे questions जो है समझ में आगे होंगे अगर सेशन अच्छा लगता है तो सेशन को लाइक करना शेयर करना सब्स्राइब कर देना अगर भी तक नहीं किया यह सारी चीज़े हैं अब मैं जा रहा हूं सोने काफी ज़्यादा नीज आ रहे हैं आपका रात हो करेंगे और भी कोई दिक्कात होती है मुझे personally भी message कर सकते है without any hesitation ठीक है ना अपने doubts को बिलकुल आप दूर कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है ठीक है एंड तो यहीं पर सेशन को एंड करता हूं thank you so much God bless you all take care बबाई सायोनारा